नमस्कार दोस्तों, स्क्वायर लॉ डायोड मॉड्यूलेटर और स्विचिंग मॉड्यूलेटर जो ए एम सिग्नल जनरेशन्स के लिए यूज़फुल हैं, दोनों टॉपिक इन डिटेल हम कवर कर चुके हैं। इस वीडियो में दोस्तों उन्हीं के बेसिस पे एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम आपके सामने सॉल्व करेंगे ताकि आपको आइडिया हो सके कि एग्ज़ाम में किस टाइप की प्रॉब्लम दी जा सकती हैं। तो स्टार्ट करते हैं। For the following square law modulator device characterized by V naught is equal to V in plus 0.1 V in square. Passband filter extends from 800 Hertz to 1200 Hertz. Find the parameter of resulting AM signal. ये आपका कुछ ऐसा दे रखा है ब्लॉक डायग्राम। ये सिग्नल है 2 cos 200 pi t, दूसरा सिग्नल है 20 cos 2000 pi into t। दोनों सिग्नल्स ऐड हो जाते हैं। बाहर निकलने वाला सिग्नल we इन कहलाता है। ये सिग्नल स्क्वायर लॉ डिवाइस में जाएगा। यूजुअली ये डायोड यूज होता है क्योंकि डायोड की नॉन लीनियर करैक्टरिस्टिक्स हैं, तो नॉन लीनियर डिवाइस भी कह सकते हैं। डायोड से बाहर निकलने वाला सिग्नल we not है। We not आपका बैंड पास फिल्टर जो स्पेसिफिकेशन है 800 हर्ट्ज से लेके 1200 हर्ट्ज के बीच की फ्रीक्वेंसी को ही पास करेगा। फाइनली वो सिग्नल आपका एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेटेड सिग्नल कहलाएगा और ये सिग्नल आपके एंटीना के थ्रू रेडिएट कर दिए जाते हैं। ठीक है, तो अब हम स्टार्ट करते हैं। वी इन क्या है? वी इन है इन दोनों सिग्नल्स का एडिशन। तो ये बनेगा बच्चों 2 cos 200 pi into T plus 20 cos 2000 pi into T। ये आपका वी इन है। और डेफिनेटली वी इन है वो जो, ये जो सिग्नल है, आप अगर ध्यान से देखें तो इस सिग्नल की फ्रीक्वेंसी कम है। स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होती है? Cos 2 pi f into T. अगर कंपेयर करोगे तो यहाँ 100 हर्ट्ज का सिग्नल है और यहाँ पे बच्चों 1000 हर्ट्ज का सिग्नल है। कम फ्रीक्वेंसी के सिग्नल मॉड्यूलेटिंग सिग्नल कहलाते हैं। तो ये पूरा एम ऑफ टी है। हाई फ्रीक्वेंसी का जो सिग्नल है वो आपका करियर सिग्नल कहलाता है, that is C of T, right. तो इन दोनों का सम आपका वी इन आ चुका है। अब फाइनली मुझे आउटपुट वोल्टेज चाहिए, यहाँ वोल्टेज चाहिए। तो आपकी जो स्क्वायर लॉ डिवाइस है वो ऐसा काम करती है कि आउटपुट वोल्टेज जो होगी वो प्रोपोर्शनल टू इनपुट वोल्टेज भी है, plus square of input voltage multiply with 0.1। इस ये उसका पूरा बिहेवियर है। तो यानी आउटपुट जो है that is V in, V in जो है वो लिख दीजिए 2 cos 200 pi into T plus 20 cos 2000 pi into T. V in आ चुका है, प्लस आगे क्या है, पॉइंट वन इंटू वी इन का होल स्क्वायर, तो पॉइंट वन यहाँ लिख दिया और जो वी इन है इसका whole square, that is 2 cos 200 pi into T plus आगे होगा बच्चों ये वाला सिग्नल 20 cos 2000 pi into T और फाइनली इसका स्क्वायर। ठीक है, अब आपको कुछ नहीं करना, इसको सिर्फ सोल्व करना है। यहाँ से ब्रैकेट्स हटा लीजिए तो ये बनेगा आपका 2 cos 200 pi into T plus दूसरा बनेगा बच्चों 20 cos 2000 pi into T plus, अब देखिए पॉइंट वन और ये आपका कंप्लीट होल स्क्वायर है। तो मान लीजिए ये एक्सप्रेशन ए है, ये एक्सप्रेशन बी है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होगा, A square plus B square plus two A B, उसके साथ पॉइंट वन भी मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ मैं एक स्टेप बचा लेता हूँ, आई होप इसको आप इजीली सोल्व कर सकते हैं। तो ये बनेगा पॉइंट वन मल्टीप्लाई विद इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर क्या होगा, 4 cos square 200 pi into T, ठीक है, प्लस पॉइंट वन इसके साथ मल्टीप्लाई करके इसका भी स्क्वायर होगा, कितना होगा 20 का स्क्वायर, दैट इज 400। अब cos square 2000 pi into T, ठीक है, इसके बाद प्लस इन दोनों का टू ए बी यानी two into two four, four into, uh, twenty कितना हो गया आपका 80, तो point one into eighty A into B, तो ये कितना बनेगा बच्चों, cos 200 pi T multiply with what, cos 2000 pi into T, right. अब यहाँ पे एक फार्मूला आपको यूज करना है, यूज क्या करना है देख लीजिए। अगर मुझे ये पता है cos square omega C T, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको लिख सकता हूँ 1 plus cos 2 omega C into T divided by 2। और अगर कहीं ये यूज हो 2 cos A into cos B, तो इसकी बजाय आप क्या लिखेंगे, cos A plus B plus cos A minus B, ठीक है। अब देखो जहां जहां स्क्वायर है वहां ये फार्मूला यूज करो, जहां cos A cos B terms हैं वहां डेफिनेटली ये वाला फार्मूला यूज करो। तो इसके बाद हमारे पास फाइनली इक्वेशन बन जाएगी। अब वो इक्वेशन होगी, ये आपका एज इट इज होगा 2 cos 200 pi into T plus 20 cos Two thousand pi into T plus, अब ये देख लीजिए पॉइंट वन इंटू फोर कितना है, पॉइंट फोर। अब इसकी बजाय क्या लिखूं, cos square theta that is one plus cos two theta divide by two, तो ये लिखूंगा मैं वन प्लस कोस, डबल कर दीजिए, यहाँ ओमेगा सी कितना है टू हंड्रेड पाई, अब कितना हो जाएगा two omega C that is four hundred pi T divided by two. आगे चल के फोर हंड्रेड इंटू पॉइंट वन कितना हुआ बच्चों फोर्टी, और इसके साथ ये क्या है one plus cos two thousand pi है, अब क्या हो जाएगा four thousand pi into T divided by two. ठीक है, अब इसके बाद लास्ट एक्सप्रेशन है, <clears throat> ये two cos A cos B अगर बनाना है तो obviously divide by two multiply by two करके देख लीजिए, ये आपका कितना हो जाएगा, this is equal to, this is eight, eight है तो आप इसको फोर यूज़ कर लें क्योंकि two cos A cos B use करूँगा, four into two that is eight होता है, तो फोर आप कॉमन ले लीजिए। एक बार इन दोनों फ्रीक्वेंसीज का sum that is cos A plus B, A plus B कितना होगा यहाँ पे, this is twenty two hundred pi into T plus subtraction में कितना होगा cos eighteen hundred pi into T. ये आपका आ चुका है। अब यहाँ पे ये जो है इसको मैं फर्स्ट एक्सप्रेशन बोल दूं, इसको मैं सेकंड बोल दूं, और ये जो है बच्चों ये मेरा थर्ड एक्सप्रेशन है, और ये जो है आपका यहाँ पे ये मेरा फोर्थ है, और ये जो है ये मेरा फाइनली फिफ्थ एक्सप्रेशन है। अब मैं क्या करूँगा, इसको मुझे बैंड पास फिल्टर से पास कराना है। बैंड पास फिल्टर की करेक्टरिस्टिक्स क्या बता रखी हैं, एक बार यहाँ ध्यान से देख लीजिए। ये हमारा बैंड पास फिल्टर का फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स है। मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी क्या है भाई, बारह सौ हर्ट्ज, और मिनिमम फ्रीक्वेंसी जो पास हो सके वो क्या है, दैट इज एटीन हर्ट्ज। इसके बीच की सारी जितनी भी फ्रीक्वेंसीज होंगी बैंड पास फिल्टर से सारी फ्रीक्वेंसी पास हो जाएंगी। आठ सौ हर्ट्ज से कम फ्रीक्वेंसी भी पास नहीं होगी, बारह सौ हर्ट्ज से ज़्यादा फ्रीक्वेंसी भी पास नहीं होगी। अब यहाँ देख लीजिए, फर्स्ट एक्सप्रेशन जो है उसमें फ्रीक्वेंसी कितना है भाई, ओमेगा सी टू हंड्रेड पाई है, तो फ्रीक्वेंसी कितना हुआ हंड्रेड, राइट, हंड्रेड हुआ। अगर हंड्रेड है आठ सौ से कम है, इसका मतलब बच्चों ये जो फर्स्ट कंपोनेंट है ये बैंड पास फिल्टर से पास नहीं होगा। सेकंड एक्सप्रेशन दे, देख लीजिए, सेकंड ये था, इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है बच्चों, यहाँ पे इसकी फ्रीक्वेंसी होगी थाउजेंड, ये ऑब्वियसली हर्ट्स में है, थाउजेंड हर्ट्स पास हो जाएगी, बिल्कुल पास हो जाएगी। तो जो सेकंड एक्सप्रेशन है ये डेफिनेटली पास हो जाएगा। ठीक है, तो मैं अब फाइनली जो we note का एक्सप्रेशन है वो लिख देता हूँ, this is twenty cos This is 20 cos 200 pi into T, ये आ चुका है। अब देख लीजिए point four into one by two, ये कितना हो गया, पॉइंट टू। पॉइंट टू क्या है, डीसी, जिसकी फ्रीक्वेंसी जीरो है, जीरो फ्रीक्वेंसी पास नहीं होगी। अब इसके साथ cos 400 pi into T, यहाँ की फ्रीक्वेंसी कितनी होगी, थर्ड जो एक्सप्रेशन है उसमें फ्रीक्वेंसी एक डीसी है तो जीरो, और दूसरा कोस 400 पाई टी है तो उसकी फ्रीक्वेंसी हमारे पास 200 है, तो 200 फ्रीक्वेंसी भी 800 हर्ट्ज से कम है तो वो भी पास नहीं होगी। इसका मतलब बच्चों थर्ड जो एक्सप्रेशन है ये बैंड पास फिल्टर से पास नहीं होगा। सिमिलरली यहाँ पे जो cos 4000 pi into T है ये कितना बना, 4000, that is two, uh, two thousand, uh, hertz, वो फ्रीक्वेंसी 1200 हर्ट्ज से ज़्यादा है तो वो भी पास नहीं होगी। तो जो आपका फोर्थ एक्सप्रेशन है वहाँ से फ्रीक्वेंसी ज़ीरो मिली और 2000 हर्ट्ज मिली, तो वो भी आपका क्या होगा, फोर्थ भी पास नहीं होगा। अब आगे नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट आपका है ये वाला सिग्नल। तो ये वाला सिग्नल क्या है, 2200 pi T divide by 2 pi कर दें तो एफ आ जाएगा, यानी 1100 हर्ट्स। तो इसका मतलब जो फिफ्थ एक्सप्रेशन है उसमें फ्रीक्वेंसी बनी 1100 हर्ट्स। 1100 हर्ट्स आपकी 1200 से कम है, यानी इस रेंज में है, डेफिनेटली ये आपका पास होगा। फिर हमारी 1800 पाई है, इसको डिवाइड बाय 2 पाई करें तो 900 आएगी, तो 900 भी आपकी इसी रेंज में है, यानी ये भी आपका पास होगा। तो दूसरा जो कंपोनेंट है वो ये है, दैट इज इक्वल टू ये लिख दीजिए या इसके साथ जो ऑलरेडी था वो एक साथ लिख दीजिए। तो ये हम लिख सकते हैं 8, ये वाला ही एक्सप्रेशन लिख देंगे ताकि कॉमन टर्म्स आ जाएं और स्टैंडर्ड ए एम बना सकें। तो ये हो जाएगा हमारा 8 into cos 200 pi into T multiply cos 2000 pi into T. ये एक्सप्रेशन है आपका ओवरऑल आउटपुट वोल्टेज का। यहाँ से बच्चों 20 cos 2000 pi T common ले लीजिए, तो ये आपका 20 यहाँ कॉमन ब्रैकेट्स में, यहाँ 1 बचा, दिस इज 8 डिवाइडेड बाय 20 और ये बना आपका cos 200 pi into T, और कॉमन क्या था आपका cos 2000 pi into T. ठीक है, अब ये जो इक्वेशन मिली आपको, ये इक्वेशन स्टैंडर्ड ए एम सिग्नल की इक्वेशन है। और cos omega m into T expressions के साथ ये जो लिखा जाता है बच्चों, ये आपका मॉड्यूलेशन इंडेक्स है। तो यानी यहाँ से आपको मॉड्यूलेशन इंडेक्स मिल चुका है, वो है बच्चों आपका एट डिवाइडेड बाई ट्वेंटी, और एट डिवाइड बाई ट्वेंटी कितना होता है, दैट इज पॉइंट फोर। तो ये एक्सप्रेशन भी आ चुका है। अगर आपसे कोई पूछे ओमेगा एम कितना है, तो ये सिग्नल एम ऑफ टी था, टू पाई से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ओमेगा एम आपका हन-, ओमेगा एम तो 200 पाई है, लेकिन अगर कोई आपको एफ एम पूछे यानी फ्रीक्वेंसी, तो वो 100 हर्ट्स है। अगर कोई आपसे एफ सी पूछे तो ये आपका सी ऑफ टी था, इस एक्सप्रेशन को 2 पाई से डिवाइड करोगे तो ये आपका 1000 हर्ट्स आ चुका है। तो ये सारे के सारे आपके पैरामीटर हैं। आई होप अब आपको समझ आ चुका है कि स्क्वायर लॉ मॉड्यूलेटर हो या स्विचिंग मॉड्यूलेटर्स हो, उसके बेसिस पे किस टाइप की न्यूमेरिकल प्रॉब्लम दी जाएंगी और किस अप्रोच से फाइनली आपको सोल्व करना है। ठीक है, तो आई होप अब आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आ चुका है। This is the end of the video. Thank you so much for watching this video.